Hello everyone, welcome to PharmaRocks YouTube channel. PharmaRocks के यूट्यूब एजुकेशनल चैनल में आपका स्वागत है। आज के लेक्चर में हम डिटेल में स्टडी करेंगे यूरिकाइंड टैबलेट्स के बारे में। तो हम सीखेंगे ये मेडिकेशन के BASIC USE के बारे में, साथ ही जानेंगे उसका डेली DOSE वगैरह क्या होता है, किस तरह से ये मेडिकेशन अपना काम करती है, मतलब कि उसका वर्किंग सीखेंगे और उसके SIDE EFFECTS वगैरह क्या होते हैं, तो सभी की डिटेल स्टडी करेंगे ये लेक्चर के अंदर। तो सीखते हैं यूरिकाइंड टैबलेट्स के बारे में। तो expert lecture by Amar sir. Thank you for being PharmaRocks family. Updated रहिए फार्मा नॉलेज के साथ। एक्सेस करिए study material, test series and disease and medicine related course PharmaRocks के ऊपर के, जहाँ पे आप सीख पाएंगे मेडिसिन के BASIC USE के बारे में, जाने उनके daily dose, side effects and warning and contraindications के बारे में। तो ये कोर्स को एक्सेस करिए PHARMAROCKS की ऐप ऊपर कि जो एंड्रॉयड एप्लीकेशन है गूगल प्ले स्टोर पे, Apple iPhone app on app store, link आपको डिस्क्रिप्शन बॉक्स के अंदर मिल जाएगी, या फिर ये नंबर पे जो है वो आप कांटेक्ट करके कोर्स जो है वो एक्टिवेट करवा सकते हैं। तो study material, test series and VIDEO LECTURE के लिए ज़रूर से डाउनलोड करिए ऐप PHARMAROCKS, लिंक आपको डिस्क्रिप्शन बॉक्स में मिल जाएगी। तो आप समझते हैं यूरिकाइंड टैबलेट्स के बारे में। तो यूरिकाइंड के जो टैबलेट्स है वो ऐसे क्लास के मेडिकेशन है कि जिसको हम कहते हैं एंटी मस्कैरेनिक्स मेडिकेशन कही जाती है, या फिर उनको एंटी कोलिनर्जिक्स भी कहा जाता है। और ये मेडिकेशन क्या करती है कि जो हमारे स्मूथ मसल्स होते हैं urinary tract as well as जो ब्लेडर के अंदर, तो उनको रिलैक्स करने का ये काम करती है। कि उसका जो मेन वर्किंग प्रिंसिपल हम देखें ये मेडिकेशन का, तो वो है स्मूथ मसल्स को रिलैक्स करना। और एक आपके माइंड में खास एक कॉन्सेप्ट क्लियर होना चाहिए कि यूरिकाइंड के जो टैबलेट्स है वो कोई एंटीबायोटिक मेडिकेशन नहीं है, कि it is not an antibiotic medication, but ये एक एंटी मस्कैरेनिक मेडिकेशन है। आगे जाने इसके बारे में, तो जो यूरिकाइंड है उसका ब्रांड नेम है कि जिसके मैन्युफैक्चर है मैनकाइंड फार्मास्यूटिकल जो है उसके मेन मैन्युफैक्चर है, और जिन्होंने इसका ब्रांड नेम जो है वो दिया है यूरिकाइंड। फिर उसका जो सॉल्ट कंपोजिशन हम देखें तो उसके अंदर है ये फ्लेवोक्सेट हाइड्रोक्लोराइड 200 मिलीग्राम, कि यहाँ पे आप उसका कंपोजिशन देखो कि फ्लेवोक्सेट के जो टैबलेट है एज पर आईपी, आई के आईपी का मतलब बनता है कि इंडियन फार्माकोपिया के स्टैंडर्ड्स के अकॉर्डिंग टू ये मेडिकेशन को जो है वो बनाई गई है। और ये मेडिकेशन जो है वो एंटी कोलिनर्जिक्स क्लास का मेडिकेशन कहा जाता है कि जिसके पास एंटी मस्कैरेनिक इफेक्ट है। तो मेन जो मेडिसिन का जो उसका क्लास हो गया फार्माकोलॉजी के अकॉर्डिंग टू, तो वो है एंटी कोलिनर्जिक ड्रग। और ये मेडिकेशन के पास मसल रिलैक्सेशन प्रॉपर्टी है, मतलब कि जो मसल्स का जो कॉन्ट्रैक्शन होता है तो उसको रिलैक्स करवाने में ये मेडिकेशन जो है वो हेल्प करती है, कि जिसके कारण उसको कहा जाता है कि उसके पास एंटी मस्कैरेनिक इफेक्ट्स है। और बेसिकली ये जो मेडिकेशन है वो यूज़ की जाती है जो यूरिनरी फ्रीक्वेंसी जो कई बार ज़्यादा इंक्रीज़ हो जाती है कि बार बार आपको पेशाब करने जाना पड़े और अर्जेंसी आ जाती है, पेशाब आप रोक ना पाओ और डायसूरिया जैसी मेडिकल कंडीशंस को ट्रीट करने के लिए यूरिकाइंड के जो टैबलेट्स है वो यूज़ किए जाते हैं। मैनकाइंड फार्मा के बारे में समझे तो ये एक इंडियन फार्मास्यूटिकल कंपनी है और इसका जो हेडक्वार्टर्स है वो न्यू दिल्ली के अंदर के। जब आप फ्लेवोक्सेट के जो टैबलेट्स देखोगे तो यहाँ पे उसके मैन्युफैक्चरर्स की डिटेल है कि जो मैनकाइंड है तो मैनकाइंड एक इंडियन फार्मास्यूटिकल कंपनी और ये बहुत सारे अलग अलग डोजेस फॉर्म बनाता है कि जो अलग अलग बीमारियों के अंदर यूज़ होते हैं कि वो एंटीबायोटिक्स भी डिज़ाइन करते हैं, साथों साथ जो है वो गैस्ट्रोइंटेस्टाइनल ट्रैक के लिए जो ज़रूरी मेडिकेशंस होती है, कार्डियोवास्कुलर है, इरेक्टाइल डाइफंक्शंस, तो बहुत सारे अलग अलग मेडिकेशंस को ये जो फार्मा कंपनी जो है वो मैन्युफैक्चर करती है। तो अब समझते हैं प्रॉपरली यूरिकाइंड टैबलेट्स के BASIC USE के बारे में। तो सबसे पहले जो फ्लेवोक्सेट जो है उसके अंदर जो मेडिकेशन तो वो स्पेशली यूज़ किया जाता है ओवर एक्टिव ब्लेडर की ट्रीटमेंट के अंदर। कि जब आपका ब्लेडर काफ़ी ओवर एक्टिव होता है तो क्या प्रॉब्लम होता है वो अब समझिए। तो सबसे पहले क्या होता है कि जब ब्लेडर ओवर एक्टिव होता है तो आप जो है वो यूरिनेशन को कंट्रोल नहीं कर पाते। कि जैसे आप यहाँ पे आप देख सकते हैं डायग्राम के अंदर कि जब भी यूरिन फॉर्मेशन होता है तो तुरंत आपको यूरिनेशन के लिए जाना पड़ता है, या फिर जो यूरिनेशन की जो फ्रीक्वेंसी है वो इतनी ज़्यादा बढ़ जाती है कि आप जो है वो उसको कंट्रोल नहीं कर पाते, कि पेशाब को जो नियंत्रित करने में आप जो है वो असमर्थ हो जाते हैं, कि जिसको कहा जाता है इनएबिलिटी टू कंट्रोल यूरिनेशन। तो ये प्रॉब्लम तब होता है कि जब आपका जो ब्लेडर है वो काफ़ी ओवर एक्टिव हो चुका है और वो वहाँ पे कॉन्ट्रैक्शन जो है वो बहुत ज़्यादा हो रहे हैं। तो उस वक्त ये मेडिकेशन देने से ब्लेडर का जो है वो कॉन्ट्रैक्शन होता था उसके बजाय वहाँ पे रिलैक्सेशन होगा। Because अभी हमने देखा कि ये जो फ्लेवोक्सेट मेडिकेशन है उसके पास मसल रिलैक्सेशन प्रॉपर्टी है, तो वो क्या करता है, जो ब्लेडर्स के जो मसल्स होता है उसको रिलैक्स करता है कि जिससे ये कंट्रोल जो आप नहीं कर पाते पेशाब को तो उसको नियंत्रित करने में आपको मदद करता है। तो ऐसे लोगों को ये मेडिकेशंस प्रिस्क्राइब की जाती है कि जिनके अंदर इनएबिलिटी होती है कंट्रोल करने की यूरिन को, या फिर पेशाब को नियंत्रित करने में वो असमर्थ होते हैं। दूसरी कंडीशन कि जो यूरिनरी फ्रीक्वेंसी जिनके अंदर ज़्यादा होती है कि बार बार उनको पेशाब करने के लिए जाना पड़ता है, तो उसको भी रिलीव करता है कि उसका भी इलाज करता है ये मेडिकेशन। फिर यूरिनरी जो अर्जेंसी आ जाती है तो उसके भी इलाज में ये मेडिकेशन यूज़ की जाती है। और जो फ्रीक्वेंट यूरिनेशन की जो कंडीशन बनती है कि जिसको कहा जाता है कि अनकंट्रोलेबल, कि आप जो है वो कंट्रोल ही नहीं कर पाते, कि जब भी थोड़ा सा भी आपको यूरिन फॉर्मेशन ब्लेडर के अंदर होता है, यूरिन जमा होता है, तो तुरंत आपको जो है वो यूरिनेशन के लिए जाना पड़ता है। तो मेन कॉन्सेप्ट ये है कि जब आपका ब्लेडर ओवर एक्टिव हो जाता है तो वो क्या करता है कि वहाँ पे जो मसल्स होते हैं ब्लेडर के वो हमेशा रहते हैं कॉन्ट्रैक्शन की कंडीशन में। तो कॉन्ट्रैक्शन की कंडीशन में जब ब्लेडर होता है तो क्या होता है कि थोड़ा सा भी जब वहाँ पे यूरिन जमा होता है तो वो कॉन्ट्रैक्शन के कारण तुरंत वो यूरिन का जो फ्लो है वो जो है वो इंक्रीज़ करवा देता है, जिससे आपको जो है वो बार बार जो है वो पेशाब करने के लिए जाना पड़ता है, उसके फ्रीक्वेंसी भी बढ़ जाती है। तो यूरिकाइंड के टैबलेट्स ये सभी मेडिकल कंडीशन को ट्रीट करता है, स्पेशली जो ओवर एक्टिव ब्लेडर होता है उसको ठीक करके नॉर्मलाइज कर देता है। कि जैसे आप यहाँ पे डायग्राम के अंदर देखें तो ये वाला जो है वो आपका नॉर्मल ब्लेडर है कि जहाँ पे जो मसल्स है वो प्रॉपर जो है वो कंडीशंस में है। बट कंडीशन ये होती है कि जब ब्लेडर अच्छे से फुल हो जाता है, कि यहाँ पे ये देखो ये जो ब्लेडर का भाग है और वहाँ पे आप देख रहे हैं ये यूरिन, तो ये वाला जो ब्लेडर है वो अच्छे से फुल हो गया है। कि यहाँ पे आप देखो कि ये ब्लेडर अच्छे से फुल है, जबकि यहाँ पे यहाँ तक ही आपको जो है वो यूरिन देखने को मिल रही है। तो अब कंडीशन क्या होती है कि जब ओवर एक्टिव आपका ब्लेडर होता है तो अभी ये पूरा ब्लेडर फिल नहीं हुआ है, फिर भी ये जो मसल्स है वो कॉन्ट्रैक्शन करने लगते हैं कि जिससे यहाँ से फिर यूरिन जो है वो आगे फ्लो होना जो है वो स्टार्ट करता है, कि जिससे कारण जो है आप पेशाब को रोक नहीं पाते और तुरंत आपको जो है वो पेशाब के लिए जाना पड़ता है। तो ऐसे लोगों के लिए ये मेडिकेशन जो है वो काफ़ी यूज़फुल रहती है कि जिनका ब्लेडर ओवर एक्टिव रहता है। तो ये मेडिकेशंस लेने के बाद फिर से ऐसे नॉर्मल कंडीशन जो है वो प्रोड्यूस होती है कि जब आपके जो मसल्स होते हैं कि जिसको डेट्रूसर मसल्स कहे जाते हैं कि जो ब्लेडर के अंदर प्रेजेंट होते हैं, कि वो जब ब्लेडर फुल होता है तभी कॉन्ट्रैक्शन करवाते हैं और आपका जो यूरिन जो है वो पास होता है। बट जिनका ब्लेडर रिलेटेड कोई प्रॉब्लम है, ओवर एक्टिव ब्लेडर है या फिर यूरिन इन्फेक्शन के कारण ब्लेडर के जो मसल्स जो है वो कॉन्ट्रैक्शन की कंडीशन में रहते हैं, तो उनके लिए ये मेडिकेशन काफ़ी यूज़फुल रहती है, because जो यूरिनरी अर्जेंसी प्रोड्यूस होती है उनके अंदर तो उसको ठीक करने के लिए ये टैबलेट यूज़ की जाती है। आगे समझे तो यूरिनरी ब्लैडर्स के अंदर जो स्पाजम्स होते हैं, स्पाजम्स मतलब कि मूत्राशय की मरोड़, तो मूत्राशय की जो मरोड़ होने का जो रीज़न होता है वहाँ के जो मसल्स का कॉन्ट्रैक्शन होना।
कि बार बार जो कॉन्ट्रैक्शन होता है कि जिसके कारण ब्लेडर के अंदर कॉन्ट्रैक्शंस देखने को मिलता है और वो कॉन्ट्रैक्शंस के कारण ही ब्लेडर स्पाज्म की प्रॉब्लम होती है कि जिसको कहा जाता है मूत्राशय की मरोड़। अब मूत्राशय की मरोड़ या फिर ब्लेडर स्पाज्म के कारण क्या होता है कि तुरंत वहाँ पे समझो कि थोड़ा सा भी यूरिन जमा हुआ है तो तुरंत आपको ऐसा फील होगा कि आपको यूरिन पास करने जाना है और बार बार आपको जो है वो पेशाब के लिए जाना पड़ता है। फिर आप जो है वो यूरिन को कंट्रोल नहीं कर पाते, तो कंट्रोल करने के लिए यूरिन की फ्रीक्वेंसी और उसकी अर्जेंसी को कंट्रोल करने के लिए भी ये मेडिकेशन यूज़ किए जाते हैं। फिर जो डायसूरिया की जो कंडीशन होती है कि जो कई बार लोअर यूरिनरी ट्रैक का इन्फेक्शन होता है कि जैसे कि आपको समझो कि प्रोस्टेट का इन्फेक्शन हुआ है, यूरेथ्रा का कोई इन्फेक्शन है या फिर ब्लेडर के अंदर आपको कोई इन्फेक्शन हुआ है, बैक्टीरियल इन्फेक्शन, तो उसके कारण पे कई बार यहाँ के जो मसल्स होते हैं उनके अंदर कॉन्ट्रैक्शंस देखने को मिलती है। तो यूटीआई के जो एंटीबायोटिक्स होते हैं उसके साथ भी कई बार समझो कि ये मेडिकेशन यूज़ की जाती है कि जब किसी को डायसूरिया की कंडीशन प्रॉब्लम होती है यूटीआई के साथों साथ। तो डायसूरिया में यूजुअली क्या होता है कि जब आप यूरिन पास करते तो उस वक्त काफ़ी पेनफुल कंडीशन आप फील करते हैं या फिर यूरिन पास करने में आपको डिफ़िकल्टी होती है कि डिफ़िकल्टी इन यूरिनेशन या फिर पेनफुल यूरिनेशन जैसी कंडीशन फील होती है, और डिसकम्फर्ट फील होता है, पेन होता है या फिर बर्निंग सेंसेशन होते हैं जब आप यूरिन पास करते हैं। तो डायसूरिया के इलाज में भी ये यूरिकाइंड के जो टैबलेट्स है वो यूज़ किए जाते हैं कि बैक्टीरियल इन्फेक्शन है तो उसके लिए एंटीबायोटिक्स तो प्रिस्क्राइब करेंगे कि जो यूटीआईज के लिए जो एंटीबायोटिक्स होते हैं, बट समझो कि साथों साथ यूटीआई के कारण आपको डायसूरिया की कंडीशन प्रोड्यूस हो रही है तो उस वक्त यूरिकाइंड के टैबलेट भी कॉम्बिनेशन में जो है वो यूज़ किए जाते हैं। आगे समझे तो यूरिकाइंड टैबलेट्स क्या करता है कि जो ऐसे सिम्टम्स को भी रिलीज रिलीव करता है कि जो प्रोस्टेट के इन्फेक्शन के कारण होता है, ब्लेडर के इन्फेक्शन के कारण होता है या फिर किडनीज के इन्फेक्शन के कारण। जैसे कि पेनफुल यूरिनेशन की कंडीशन प्रोड्यूस होने के, समझो कि आपको किडनी के अंदर कोई बैक्टीरियल इन्फेक्शन हुआ है, यूरेटर के अंदर कोई इन्फेक्शन हुआ है, यहाँ पे प्रोस्टेट में कोई बैक्टीरियल इन्फेक्शन हुआ है, ब्लेडर के अंदर, मतलब कि पूरा यूटीआई जो है आपका यूरिनरी ट्रैक के अंदर इन्फेक्शन फैला हुआ है और उसके कारण एक सिम्टम डेवलप हो रहा है कि आपको पेनफुल यूरिनेशन जैसा हो रहा है, फ्रीक्वेंट यूरिनेशन की कंडीशन प्रोड्यूस हो रही है, नाइट टाइम यूरिनेशन जो है वो इंक्रीज हो रहा है कि मतलब कि एक्सेसिव यूरिनेशन एट नाइट, कि रात को जो है वो आपका स्पेशली यूरिनेशन की फ्रीक्वेंसी जो है वो काफ़ी बढ़ जाती है कि जिससे आपकी जो नींद के ऊपर असर पड़ता है, और ऐसी फ्रीक्वेंसी बढ़ती है कि जिसके अंदर स्पेशली अर्जेंसी देखने को मिलती है यूरिनेशन की। यह सभी सिम्टम को ये मेडिकेशन क्या करता है, रिलीव करता है।
आगे समझिए इसके डेली DOSE के बारे में, तो यूरिकाइंड टैबलेट्स का जो DOSE है वो यूजुअली रहता है 100 से लेकर 200 मिलीग्राम 3 टाइम्स ए डे और 4 टाइम्स ए डे। तो कई बार खासकर समझो कि इसके 100 मिलीग्राम के जो टैबलेट है तो वो जो पेशेंट है वो दिन में जो है वो 3 बार भी ले सकता है या फिर दिन में 4 बार। उसी तरह से समझो कि 200 मिलीग्राम के टैबलेट है तो भी आप दिन में उसको 3 बार ले सकते हैं या फिर दिन में 4 बार। तो ये होगा उसका एक रेंज हो गई डोजेस की। बट जो हम DOSE का स्पेशली बात करें तो वो रहते हैं पेशेंट की कंडीशंस के ऊपर कि किस तरह का उनको इन्फेक्शन है या फिर कुछ तरह की उनकी कंडीशन है, तो उसके बेसिस पे जो है वो मेडिकेशन का DOSE जो है वो दिया जाता है। बट जो रिकमेंडेड DOSE हम कहें तो वो रहता है खासकर 200 मिलीग्राम बीडी, मतलब कि इस तरह से कि एक टैबलेट जो है वो पेशेंट जो है वो मॉर्निंग में लेता है या फिर आफ्टरनून में लेता है ब्रेकफास्ट या फिर लंच के बाद, और जो दूसरा टैबलेट है वो पेशेंट यूज़ करता है नाइट में अच्छे से डिनर वगैरह करने के बाद। तो इस तरह से उसका रिकमेंडेड डेली DOSE रहता है 200 सौ M G B D. Minimum dose हम देखें कि समझे कि कंडीशन नॉर्मल जैसी है, बहुत ज़्यादा ऐसी क्रिटिकल कंडीशन नहीं है, तो उस वक्त मिनिमम DOSE से भी ट्रीटमेंट हो जाती है कि जैसे 100 मिलीग्राम टी I D, मतलब कि दिन में 3 बार की 100 मिलीग्राम का जो टैबलेट है तो इस तरह से 1 1 1 की एक मॉर्निंग, आफ्टरनून और एक नाइट में पेशेंट लेता है। और मैक्सिमम DOSE रहेगा फिर सेम लाइक that 100 से बजाय 200 मिलीग्राम और वो भी 3 टाइम्स अ डे। तो जब ये 200 मिलीग्राम टी I D आप यूज़ करते तो उस वक्त मैक्सिमम 600 मिलीग्राम जितनी मेडिकेशन जो है वो पेशेंट को मिलती है और मिनिमम समझो कि 300 मिलीग्राम जितना मेडिकेशन उसको दिन में मिलता है। तो इस तरह से उसके जो DOSE है वो फिक्स किए जाते हैं। आगे समझते हैं उसके वर्किंग के बारे में कि यूरिकाइंड के जो टैबलेट्स है वो किस तरह से काम करती है। तो जैसे हमने आगे मैंने आपको समझाया कि ये जो मेडिकेशन है उसके पास एंटीकोलिनर्जिक ड्रग है और एंटी मस्करेनिक उसके पास इफेक्ट है। तो ये क्या करता है, ये स्मूथ मसल्स जो होते हैं उसको रिलैक्स करने का काम करती है। कि यहाँ पे जो आप डायग्राम के अंदर जो देख रहे हैं कि एक साइड जो है वो दिया है कि ये रिलैक्स हुए हुए मसल्स दिख रहा है कि जिसके आप इस तरह से प्रॉपर लेंथ जो है वो देख सकते हैं। अब इस तरह के प्रॉपर रिलैक्स होते हैं मसल्स तो उस वक्त क्या होता है, प्रॉपर जो ये यूरिन है वो आपके ब्लेडर के अंदर जो है वो जमा होता है। मतलब कि जब तक ब्लेडर फुल ना हो तब तक वहाँ पे कॉन्ट्रैक्शन नहीं होता, और जब तक ब्लेडर फुल ना हो तब तक मसल्स जो है वो रिलैक्सिंग मोड में ही रहते हैं, और जैसे ही ब्लेडर फुल होता है तो वो अपना कॉन्ट्रैक्शन जो है वो स्टार्ट करते हैं। बट जिन लोगों को प्रॉब्लम होता है ब्लेडर रिलेटेड या फिर जो यूटीआई के कारण जो मसल्स कंटिन्यूसली कॉन्ट्रैक्शंस के रेंज में आ जाते हैं कि यहाँ पे देखो इस तरह से कॉन्ट्रैक्शन के रेंज में रहते हैं कि कॉन्ट्रैक्ट मतलब कि मसल्स का खिंचाव होना स्टार्ट हो जाता है, वो खींचना स्टार्ट हो जाते हैं। तो उसके कारण क्या होता है कि जो ब्लेडर आपका ओवर एक्टिव हो जाता है और जैसे ही थोड़ा सा भी उसके अंदर यूरिन आता है तो तुरंत वो मसल जो है वो कॉन्ट्रैक्शन स्टार्ट कर देते हैं और यूरिन जो है वो फ्लो स्टार्ट हो जाता है। बट ये मेडिकेशंस क्या करती है, जो स्मूथ मसल जो है उसकी एक्टिविटी को जो है वो बढ़ाती है। तो कॉन्ट्रैक्शन के बजाय ये जो है वो मसल्स का करवाती है रिलैक्सेशन। तो उससे क्या होता है कि it work by reducing the muscle contractions, के मसल्स के जो कॉन्ट्रैक्शन है उसको रिड्यूस करवाता है और वो मसल्स को कर देती है रिलैक्स, कि जिससे आपका जो ब्लेडर है वो लंबे समय तक यूरिन को जो है वो होल्ड करके रखता है, कि जिससे बार बार आपको पेशाब करने जाना पड़ता था वो जो है वो फ्रीक्वेंसी अब कम हो जाएगी। और यूरिन की फ्रीक्वेंसी भी वो रिड्यूस कर देता है कि जो यूरिन के लिए जो आपको रेगुलर जाना पड़ता था, काफ़ी कम समय पे जाना पड़ता था, तो वो फ्रीक्वेंसी कम कर देता है और साथों साथ जो अर्जेंसी हो जाती है यूरिनेट की वो भी जो है वो रिड्यूस करता है। तो ये होगा उसका वर्किंग। बट मेन एमओए मतलब कि मैकेनिज्म ऑफ एक्शन समझे तो ये मेडिकेशन क्या करती है, उसके पास एक कैल्शियम ब्लॉकिंग एक्टिविटी है। तो ये क्या करती है, इन्वॉल्व होती है सेल्यूलर साइक्लिक ईएमपी एक्यूमुलेशन के अंदर और साथों साथ वो क्या करती है, कैल्शियम की जो एक्टिविटी है उसको ब्लॉक करता है। तो यहाँ पे एक डायग्राम है, उसके अंदर आप समझे कि ऊपर की ओर दिखाया है ये रिलैक्स हुआ मसल और नीचे की ओर दिखाया गया है ये कॉन्ट्रैक्टेड मसल की जहाँ पे कॉन्ट्रैक्शन हुआ है। तो कॉन्ट्रैक्शन तब होता है कि जब कैल्शियम प्रेजेंट होता है, कि जहाँ पे देखो नीचे का एरो लिखा है और ये एरो में लिखा है कि कैल्शियम प्रेजेंट। अब कैल्शियम की प्रेजेंस होती है तब ये मसल्स के अंदर जो खिंचाव जो है वो शुरू हो जाता है, कॉन्ट्रैक्शन शुरू हो जाता है और जैसे ही कैल्शियम एब्सेंट होता है उनके अंदर देखने को मिलता है ये रिलैक्सेशन। तो हमारा जो मेडिकेशन है ये यूरिकाइंड टैबलेट, तो ये क्या करता है, कैल्शियम की जो एक्टिविटी है उसको करता है ब्लॉक करता है कि ये कैल्शियम का जो प्रेजेंस होता था वो हो जाएगा कैल्शियम का एब्सेंट, कि जिसके कारण ये जो मसल का कॉन्ट्रैक्शन होता था उसके बजाय ये कंडीशन होगी कि मसल्स जो है वो रिलैक्स मोड में आ जाएंगे। तो इस तरह से ये मेडिकेशन जो है वो अपना काम करती है और जो कॉन्ट्रैक्शन जो होता है मसल्स का उसको कम कर देती है।
अब समझते हैं उसके SIDE EFFECTS के बारे में कि यूरिकाइंड्स के SIDE EFFECTS क्या होते हैं। तो सबसे पहले जो एंटीकोलिनर्जिक्स मेडिकेशंस होते हैं तो उनकी एक कॉमन साइड इफ़ेक्ट रहती है ये कि ड्राइनेस इन माउथ, कि आपके जो माउथ के अंदर जो सलाइवरी सिक्रेशन है वो आपको ऐसा लगे कि बहुत ही कम हो रहा है, जिसके कारण जो है वो आप ड्राइनेस फील करते हैं आपकी ओरल कैविटी के अंदर। तो आपको जो है वो प्यास ज़्यादा लगेगी ये मेडिकेशंस लेने के बाद, या फिर आपको जो है वो पानी पीना पड़े रेगुलरली, तो ये एक साइड इफ़ेक्ट डेवलप होती है। सेकंड is देखें तो वो पर्सन जो है वो ये मेडिकेशंस लेने के बाद ड्राउसीनेस जैसा फील करता है, मतलब कि उसको नींद आती रहती है, सेडेशन जैसा फील करता है कि नींद आना या फिर ड्रॉसीनेस जैसा फील होना। आइज़ के अंदर कई बार कुछ लोगों को पेन जैसा फील होता है, तो आई पेन एक साइड इफ़ेक्ट डेवलप होती है। कुछ लोगों के अंदर नोजिया वॉमिटिंग देखने को मिलती है। ब्लर विज़न की यहाँ पे आप देखो कि ये जो विज़न हम कह सकते हैं कि जो ब्लर विज़न कि ये वाले ग्लास में से आप देखो तो क्लियर दिख रहा है, बट ग्लास का बाहर का जो है वो ब्लर दिख रहा है। तो इवन आप ग्लासेस पहनते हो या फिर ना पहनते हो फिर भी आपको देखना जो है वो ब्लर हो सकता है। तो ये एक साइड इफ़ेक्ट डेवलप होती है। नर्वसनेस जैसा फील करते हैं कुछ लोग, किस तरह से नर्वस फील करना ये मेडिकेशंस को लेने के बाद। और दूसरा एक साइड इफ़ेक्ट देखें तो स्वेटिंग, आपके शरीर पे ऊपर जो है वो पसीना हो सकता है, तो ये उसकी कॉमन साइड इफ़ेक्ट है। अब आगे समझेंगे उसके कुछ सीरियस साइड इफ़ेक्ट। तो सीरियस साइड इफ़ेक्ट समझो कि आपको देखने को मिलती है तो तुरंत ये मेडिकेशन को लेना बंद कर देना चाहिए और आपके फार्मासिस्ट या फिर आपके डॉक्टर को तुरंत इन्फॉर्म करके ये मेडिकेशन के दूसरे अल्टरनेटिव्स यूज़ करने चाहिए। तो कौन से ऐसे सीरियस साइड इफ़ेक्ट है वो अब आप समझिए। तो पहला जो उसका सीरियस साइड इफ़ेक्ट है वो है कि increase sensitivity of the eyes to light, मतलब कि समझो कि थोड़ा सा भी लाइट होगा तो भी आपकी जो आंखें हैं वो इतनी सेंसिटिव हो जाएंगी कि वो जो लाइट है उसको टॉलरेट ना कर पाए। तो लाइट से सेंसिटिविटी जो है वो इंक्रीज हो जाती है आंखों की, तो ये एक सीरियस साइड इफ़ेक्ट है। तो अगर ऐसा साइड इफ़ेक्ट आपको देखने को मिलता है कि आप एक टैबलेट खाते हैं और ऐसे कुछ SIDE EFFECTS देखने को मिलते हैं तो तुरंत उसको लेना बंद कर देना चाहिए। सेकंड, आप जो है वो कन्फ्यूज़न जैसा फील करते हैं और स्पेशली इन द एल्डरली कि जो एजेड पेशेंट होते हैं उनको कई बार कन्फ्यूज़न जैसा फील करते हैं कि ये मेडिकेशंस लेने के बाद आप काफ़ी कंफ्यूज रहते हैं, तो, तो भी उसको लेना बंद कर दे। स्किन के ऊपर रैशेस डेवलप होना चालू हो जाते हैं तो भी उसको लेना बंद कर दे। या फिर आपके हार्ट बीट जो है वो इरेगुलर हो रहे हैं कि आपके जो हार्ट रेट है वो चाहे इंक्रीज़ हो रहा है या फिर हार्ट रेट आपके डिक्रीज़ हो रहे हैं, तो दोनों कंडीशन में उसको लेना बंद कर दे। या फिर सीवियर डिजीनेस या फिर ड्रॉसीनेस हो रहा है कि इतनी ज़्यादा नींद आ रही है या फिर इतनी ज़्यादा आपको उबासी आ रही है, कि जिसको हम कहें कि सीवियर कंडीशन, तो तुरंत इसको लेना बंद करें। और सॉर थ्रोट जैसा डेवलप होता है या फिर फीवर, तो ये सभी कंडीशंस समझो कि डेवलप होती है ये टैबलेट लेने के बाद, तो तुरंत लेना बंद कर देनी चाहिए। फिर फिर आगे जो उसके कॉन्ट्राइंडिकेशन समझे, तो कॉन्ट्राइंडिकेशंस मतलब कि कौन से मेडिकल कंडीशन में उसको यूज़ नहीं करना। तो ये मेडिकेशंस कॉन्ट्राइंडिकेशन लिस्ट में आती है ऐसे पेशेंट के जिनके अंदर ऑब्स्ट्रक्टिव कंडीशन है। ऑब्स्ट्रक्टिव कंडीशन मतलब कि अवरोधक कंडीशन, जैसे कि यहाँ पे समझो कि किडनी स्टोन आपको है, तो किडनी स्टोन के कारण कई बार क्या होता है कि यहाँ पे ये जो आप स्टोन देख रहे हैं, तो ये स्टोन के कारण क्या होता है कि ये जो यूरिनरी ट्रैक है वहाँ पे हो जाता है ब्लॉकेज, कि जिसको हम कह सकते हैं कि एक ऐसा अवरोध है, ऑप्शन है कि जिससे यूरिन पास होने में डिफ़िकल्टी होती है। तो प्रॉब्लम क्या होता है कि अगर आप गलती से भी ये मेडिकेशंस ले लेते हैं तो क्या होगा, यहाँ के जो मसल्स है वो और ज़्यादा रिलैक्स कंडीशन में आ जाएंगे, जिससे कारण जो ऑब्स्ट्रक्टिव की जो कंडीशंस होती है वो और ज़्यादा जो है वो आपकी ख़राब हो सकती है। तो ऑब्स्ट्रक्टिव कंडीशंस के जो पेशेंट है उनको ये मेडिकेशन जो है वो लेनी नहीं चाहिए। तो ऐसे पेशेंट की जिसको ऑब्स्ट्रक्टिव यूरोपैथीज का कंडीशन है और स्पेशली लोअर यूरिनरी ट्रैक के अंदर, तो उनको ये मेडिकेशंस नहीं लेनी चाहिए। फिर पाइलोरिक या फिर डिओडिनल ऑब्स्ट्रक्शंस के पेशेंट है उनको भी यूज़ नहीं करनी चाहिए। ऑब्स्ट्रक्टिव इंटेस्टाइनल लेसन है कि आपके इंटेस्टाइन के अंदर कुछ ऑब्स्ट्रक्शन है तो भी उसको यूज़ ना करें। ऑब्स्ट्रक्टिव इलियस है, एच एल एशिया की कंडीशन है या फिर गैस्ट्रो इंटेस्टाइनल हैमरेज की कंडीशन, मतलब कि किसी भी तरह का ऑब्स्ट्रक्शन है आपकी बॉडी के अंदर, कि किसी भी बॉडी सिस्टम के अंदर, कि चाहे वो रेस्पिरेटरी सिस्टम है, चाहे वो यूरिनरी सिस्टम है या फिर आपका गैस्ट्रो इंटेस्टाइनल ट्रैक है, कहीं पे भी ऐसा ऑब्स्ट्रक्शन वाली कंडीशन है तो ये मेडिकेशन को यूज़ ना करें। प्रेगनेंसी की हम बात करें तो प्रेगनेंसी के अंदर जो क्लिनिकल डेटा होते हैं ह्यूमंस के ऊपर जो ट्रायल होते हैं, तो कोई ऐसे कंट्रोल डेटा नहीं है ह्यूमन स्टडी रिलेटेड, बट जो एनिमल स्टडी के बेसिस पे उसके प्रेगनेंसी कैटेगरी देखे तो वो है प्रेगनेंसी कैटेगरी बी के जो एनिमल स्टडीज़ की गई तो एनिमल स्टडीज़ के अंदर देखा गया कि there is no risk to the foetus, कि जो एनिमल के जो रिप्रोडक्शन सिस्टम के ऊपर जब स्टडी की गई तो उसके अंदर जो एनिमल्स के जो फीटस थे उनके ऊपर कोई भी ऐसी हार्मफुल इफेक्ट या फिर कोई रिस्क है वो देखा नहीं गया, तो no risk to the foetus. But जो प्रेग्नेंट वुमेन के ऊपर ऐसे कोई अभी ट्रायल्स उसके नहीं हुए थे, तो कोई भी ऐसे प्रॉपर जो क्लिनिकल ट्रायल्स नहीं है, बट ये मेडिकेशंस को तभी यूज़ करनी है प्रेगनेंसी के अंदर कि जब कोई ऐसे स्पेशल कॉम्प्लिकेशंस हो यूरिन फ्रीक्वेंसी रिलेटेड।
तो प्रॉपर गायनेकोलॉजिस्ट के एडवाइस के अकॉर्डिंग ही आप जो है वो उसको प्रेगनेंसी में यूज़ करें, वरना ये मेडिकल्स को आप जो है वो प्रेगनेंसी में अवॉइड करें और कभी भी उसका सेल्फ मेडिकेशन ना करें। आपके जो भी गायनेकोलॉजिस्ट डॉक्टर है कि जहाँ पे आपकी प्रॉपर ट्रीटमेंट चल रही है, उनके एडवाइस के अकॉर्डिंग टू ही यूरिकाइंड के जो टैबलेट है वो प्रेगनेंसी के अंदर समझो कि ये यूरिनरी प्रॉब्लम्स होते हैं कि यूरिन के फ्रीक्वेंसी बढ़ना, ब्लेडर जो है वो आपका अन ओवर एक्टिव हो चुका है, तो ऐसी कंडीशन में प्रॉपर गायनेकोलॉजिस्ट के एडवाइस के बाद ही ये मेडिकेशन को यूज़ की जाती है। तो disease and medicine related course को एक्सेस करें PHARMAROCKS की ऐप ऊपर। Study material, test series and video lecture के लिए जरूर से डाउनलोड करें PHARMAROCKS। Good luck and all the best. Hello.